हेलो, हमारा आज का टॉपिक है पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ elements. सबसे पहले आ, हमें पता होना चाहिए कि what are elements. Now जितने भी आप दुनिया में अपने आसपास चीज़ें दिख रहे हैं वो छोटे छोटे राउंड स्ट्रक्चर से बनता है जिनको हम एटम्स कहते हैं। We call these things atoms. अगर कोई एक सब्सटेंस एक ही तरह के एटम से बनता है, सेम काइंड ऑफ एटम, तो हम इस तरह की चीज़ों को एलिमेंट कहते हैं। इनको अक्सर आप ब्रेक कर देंगे तो भी इसका स्ट्रक्चर नहीं बदलेगा, केमिकली ये स्ट्रक्चर सेम रहेगा। इन तरह इस चीज़ को हम एलिमेंट कहते हैं। अगर कोई चीज़ दो या दो से ज़्यादा डिफरेंट तरह के एटम से बना है, जैसे कि ग्रीन और पर्पल से बना है और ये बहुत ही फिक्स्ड रेशियो में हो, तो हम इसे कंपाउंड कहते हैं, राइट। जैसे लकड़ी कंपाउंड है, आ, पानी कंपाउंड है। और एलिमेंट को अगर हम डिस्कस करें तो गोल्ड एक एलिमेंट है, सिल्वर एक एलिमेंट है। और अगर आ, कोई चीज़ अलग अलग तरह के एटम से बनी हो, जैसे इसमें रेड भी एटम है, ब्लू भी है और ग्रीन जैसी चीज़ें भी हैं, तो इसको हम मिक्सचर कहते हैं। मिक्सचर और कंपाउंड में फ़र्क ये है कि कंपाउंड हमेशा रेशियो में होता है, यानी फिक्स्ड नंबर में होता है, जबकि मिक्सचर में there is a no ratio, कोई रेशियो नहीं होता है, अपनी मर्ज़ी से कोई भी एटम कितनी भी बार प्रेजेंट हो सकता है। Now before we start off with elements, हमें पता होना चाहिए कि एटम्स क्या होते हैं। Everything in the world is made up of small round structure जिन्हें हम एटम्स कहते हैं। तो दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं, जितना भी मैटर है, वो टाइनी पार्टिकल्स यानी एटम से बनता है। एटम स्मॉलेस्ट पार्ट होता है इन the world, और ये अगर सेम तरह का रिपीटेड हो तो ये एलिमेंट फॉर्म करता है, और हम इस चैप्टर में एलिमेंट्स के बारे में पढ़ेंगे। और अगर दो अलग अलग तरह के एटम कंबाइन हो जाए तो हम इसे मॉलिक्यूल कहते हैं, या या मॉलिक्यूल में दो या दो से ज़्यादा एटम कंबाइन हो, सेम या different, it does not really matter. If you talk about an atom, आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पर एक हीलियम का एटम है। Helium is an element, helium खुद एक एलिमेंट है। एक एटम के सेंटर में न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है। न्यूक्लियस में दो तरह के पार्टिकल्स होते हैं, एक प्रोटॉन जिसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है और एक न्यूट्रॉन जिसके ऊपर कोई चार्ज नहीं है। ये दोनों अपनी जगह से नहीं हिल सकते हैं, they are called the nucleus. Nucleus के चारों तरफ घूमते हैं एक और छोटे पार्टिकल जिन्हें हम इलेक्ट्रॉन्स कहते हैं। सो, एक एटम के अंदर तीन पार्टिकल्स होते हैं, electron, proton and neutron. Electron पे नेगेटिव चार्ज होता है, प्रोटॉन पे पॉजिटिव और न्यूट्रॉन पे कोई चार्ज प्रेजेंट नहीं होता है। एक एटम के आसपास, जैसे कि आप ये देख रहे हैं कि ये सेंटर में न्यूक्लियस है जिसका चार्ज पॉजिटिव है क्योंकि इसमें प्रोटॉन्स प्रेजेंट होते हैं, राइट। सो एक एटम में न्यूक्लियस है और न्यूक्लियस के आसपास इलेक्ट्रॉन्स घूमते हैं। इलेक्ट्रॉन्स अक्सर एक ख़ास सर्कल में घूमते हैं जिन्हें हम ऑर्बिट कहते हैं। We call them orbit या हम इन्हें शेल्स कह सकते हैं। So we have the first shell, ये देखिए न्यूक्लियस के सबसे पास। Then we have the second shell, यहाँ पर आप देख सकते हैं, and we have the third shell. Shells बहुत सारे हो सकते हैं। फर्स्ट शेल में मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन्स ही आ सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं। सेकंड शेल में आठ से ज़्यादा नहीं आ सकते और थर्ड शेल में आठ इलेक्ट्रॉन से ज़्यादा नहीं आ सकते, at least for in your for your syllabus. In shells का नाम हम वन टू थ्री फोर भी रख सकते हैं या K L M N O P Q R S T भी रख सकते हैं। So these are called shells. Now आप अभी जो देख रहे हैं, this is known as the periodic table. इसको पीरियोडिक टेबल कहते हैं। आप इसमें देख सकते हैं पीरियोडिक टेबल। आप इसमें देख सकते हैं कि यहाँ पर बहुत सारे elements अरेंज्ड हैं। देखिए number one two three four, हमारे पास अबाउट हंड्रेड एटीन elements हैं, जिनमें से I think one hundred eight आपके नेचुरल प्रोड्यूस नेचुरल elements हैं और ये जो हैं आपके मैन मेड elements हैं। तो इतने सारे elements को स्टडी करना एक बहुत ही डिफ़िकल्ट सिचुएशन होती है। इस वजह से बहुत सारे साइंटिस्ट ने elements को अलग अलग ग्रुप्स में क्लासीफाई किया है, यानी कि इनको अलग अलग ग्रुप्स में डिवाइड किया गया है ताकि इनकी स्टडी आसान हो सके। जैसे कि इस ग्रुप की प्रॉपर्टी सेम होगी, इस ग्रुप की प्रॉपर्टी सेम होगी, इस ग्रुप में जो एलिमेंट है उनकी प्रॉपर्टीज़ केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टीज़ काफ़ी हद तक सिमिलर होगी। तो इस क्लासिफिकेशन को, इस ग्रुपिंग को हम बोलते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ elements. हमारे पास 108 elements हैं और कुछ elements हमारे पास मैन मेड हैं। आज के लिए इतना ही करते हैं। Thank you and have a nice day.